Hello my dear students, welcome to Dream Classes. मैं राहुल सर आप सभी का DREAM CLASSES में स्वागत करता हूं, हार्दिक अभिनंदन करता हूं। और आज की वीडियो बहुत ही स्पेशल वीडियो है बच्चों, क्योंकि आज हम आपको मोटिवेट करने वाले हैं और आपको बताने वाले हैं कि बोर्ड परीक्षा में टॉपर करने के लिए एक बच्चे के अंदर कौन-कौन से लक्षण होने चाहिए, कौन-कौन सा वो ग्यारह उपाय है, कौन-कौन सा ग्यारह वो लक्षण है जो एक स्टूडेंट के अंदर अगर पा जाए इन बचे पाँच छह महीनों में तो वो बच्चा टॉपर बन सकता है। अगर आपके बोर्ड की परीक्षा में चार से पाँच महीने बच रहे हैं और अगर आपके माइंड में चल नहीं रहा है कि वो कौन से ऐसे लक्षण हैं जिन लक्षणों को हम करें, जिन उपाय, लक्षण मतलब क्या, लक्षण मतलब एक तरह का एक्टिविटी उसके अंदर होना चाहिए, ठीक है, उपाय होना चाहिए, उसको जुगाड़ होना चाहिए। वो प्रमुख ग्यारह लक्षण कौन से हैं जिसको करके अगर आप बोर्ड परीक्षा में नब्बे प्रतिशत लाना है, कितने महीने में, पांच महीने में, मतलब ग्यारह प्रमुख लक्षण अगर नब्बे प्रतिशत लाना है पांच महीने में, तो इन ग्यारह लक्षणों को या कहिए उपायों को करना जरूरी है। अब देखिए, ये एक मोटिवेशनल वीडियो है, पूरा मोटिवेट करेंगे आपको कि कैसे करनी है पढ़ाई, ठीक है, कैसे अपने आप को मोटिवेट करना है और इन पांच, चार, पांच महीनों में एक टॉपर बन के दिखाना है। तो मैं Rahul sir, owner of Dream Classes, आप सभी बच्चों का, जो बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं उन सबों को हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करता हूं। और चलिए टॉपिक शुरू करते हैं, बिल्कुल भी ज्यादा डिस्कशन नहीं करते हैं। देखो भाई, पहले तो एक बच्चे के माइंड में कौन-कौन से प्रश्न आ सकते हैं। सबसे बड़ा सवाल कि अगर आप बोर्ड की परीक्षा देने वाले हैं तो बहुत सारी समस्याएं उत्पन्न होगी। पहली समस्या कि एक बच्चा कह रहा है कि मैं कुछ भी नहीं पढ़ा हूं, ठीक है, मैं कुछ भी नहीं पढ़ा हूं, एक बच्चे ने कहा। दूसरा कहा है कि भाई पढ़ा हूं पर भूल गया। देखो, एक बच्चा जो बोर्ड की परीक्षा में बैठने वाला है उनको क्या-क्या समस्याएं उत्पन्न हो सकती है। एक समस्या जो है, पहला बच्चा कहा है कि मैं तो कुछ भी पढ़ा ही नहीं हूं, तो उनके लिए भी आज समाधान है। दूसरा बच्चा कह रहा है कि भाई मैं पढ़ा हूं, ठीक है, मैं पढ़ा हूं पर भूल गया, यानी ये, ये दोनों में कोई अंतर नहीं, दोनों सेम ही है। एक ने कहा कि मैंने तो कुछ पढ़ा ही नहीं है, एक कह रहा है मैं पढ़ा हूं पर भूल गया। तीसरे बच्चे ने कहा कि पढ़ता तो हूं पर याद नहीं रहता। ये सबसे बड़ा सवाल है, ये सबसे बड़ा फैक्ट है, ये सबसे बड़ा पॉइंट है। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं, नाइंटी एटी परसेंट बच्चे कि कहते हैं अपने फैमिली से, अपने दोस्तों से, अपने टीचर से कि सर मैं पढ़ता तो हूं, बहुत मेहनत करता हूं, आठ घंटे दस घंटे मेहनत करता हूं, पर कुछ याद नहीं रहता, सारा माइंड से नहीं। ये सबसे बड़ी समस्या है आमतौर के बच्चों को देखा गया है। अगर आप इस चीज से गुजर रहे हैं, इन सभी परेशानियों से, तो इस वीडियो को जरूर देखिएगा, और वो भी थोड़ा नहीं पूरी वीडियो देखिएगा, मजा आ जाएगा। ठीक है, अगर इस वीडियो को देखने के बाद आपके चेहरे पे स्माइल नहीं आया तो आप Dream Classes का नाम भूल जाइएगा, और अगर चेहरे पे स्माइल आ जाए तो एक बार Dream Classes के चैनल को खोलकर सारी वीडियोस को एक बार देखिए। पूरी टीम यहां पर काम कर रही है सभी सब्जेक्ट को लेकर, 10th, 11th, 12th and COMPETATIVE। चौथा जो है, ये भी बहुत सारे बच्चों के अंदर देखा गया है जो ग्रामीण क्षेत्र के बच्चे हैं, कि मजबूरी है, मजबूरी है और आर्थिक तंगी है। तो जो बच्चा इस तरह का बच्चा है यहाँ पर, मतलब इन चार लक्षण जिसके जिसके बीच पाया गया है, वो इस वीडियो को जरूर देखेगा कि भाई कुछ भी नहीं पढ़ा हूं, पहला समस्या। दूसरा समस्या कि पढ़ता हूं पर भूल गया, ये समस्या को हम सॉल्व करेंगे। तीसरी समस्या को हम क्या सॉल्व करें, पढ़ता हूं पर याद नहीं रहता है, मतलब पढ़ता भी हूं भूला भी नहीं हूं पर लंबे समय तक याद नहीं रहता, दो चार दिन आया ऐसे हिले डोले मैटर खत्म। और चौथा समस्या है कि मजबूरी है भाई हमारी, हम ग्रामीण क्षेत्र से हैं, हमारे पापा ये करते हैं, छोटे बिजनेस करते हैं, मतलब नॉर्मली बहुत सारी ब्ला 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 बोल भी सकते हैं कि बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो हमें हमें अपनी आर्थिक तंगी को दर्शाता है, और इस कारण से हम अपनी पढ़ाई को अच्छे ट्यूशन, अच्छे कोचिंग में नहीं कर सकते। तो आपको पता है कि Dream Classes के ऊपर जो हमारा यूट्यूब चैनल है, इसके ऊपर बिल्कुल फुल्ली फ्री क्लासेस होती है, ओनली ऑन यूट्यूब, ऐप की बात नहीं कर रहा हूँ, यूट्यूब पे पूरी लाइव क्लासेस होती है बिल्कुल फुल्ली। तो आइए इन सभी समस्याओं को दूर करते हुए मैं राहुल सर आगे बढ़ता हूं और आपके हर एक प्रश्न का जवाब देता हूं कि इन चार बच्चों को क्या किया जाए। पहला समस्या का समाधान ये है कि आप जो ग्यारह लक्षण आपके अंदर लाना है, उन ग्यारह लक्षणों में जो सबसे पहला लक्षण है, ठीक है, इन ग्यारह लक्षणों में जो सबसे पहला लक्षण है कि बेसिक से चैप्टर की शुरुआत करें। देखो भाई, बेसिक से क्यों मैं कह रहा हूं, बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं कि जो सामने मिल गया पढ़ना शुरू कर दिया, गाइड उलट दिया, कौन सा पेज पढ़ रहे, कौन सा चैप्टर पढ़ रहे पता नहीं, ठीक है, जो आगे क्वेश्चन दिख गया उसको रट रहे रट रहे रट रहे रट रहे रट रहे। इससे क्या होगा ना कि आपके माइंड में जाएगा और जाने के बाद जो है ना वो रुकेगा नहीं, तो फिर क्या फायदा जाने से। इससे बढ़िया है कि वो हमारे माइंड में घुसे ही नहीं, इससे बढ़िया है कि भाई कुछ खेल लेंगे, कूद लेंगे, ठीक है। तो सबसे बड़ा सवाल हमने कहा कि आपका जो होना चाहिए वो बेसिक से चैप्टर की शुरुआत करें, मतलब जो भी चैप्टर पढ़ो आप जो है ना, मैं एकदम क्लियर कट कट क्लियर करके बोलता हूं कि चैप्टर एक से चैप्टर एक से आपके हर एक सब्जेक्ट में पंद्रह से बीस चैप्टर होते हैं, मान लो सोलह हमने ले लिया तो एक से सोलह के बीच में तो हर सप्ताह देखो मैं यहां पर एक टारगेट देता हूं, वन वीक में अभी से शुरुआत करो, कोई दिक्कत नहीं है, वन चैप्टर।
हर सब्जेक्ट का एक सप्ताह में एक चैप्टर खत्म करने की कोशिश करो। जैसे मानकर चलो कि हमारा जो, अगर हम अगर हम फिजिक्स की बात करें तो फिजिक्स में हमारा जो पहला चैप्टर है वो है वैद्युत आवेश और क्षेत्र। पहला चैप्टर क्या है भाई? वैद्युत आवेश और क्षेत्र। तो आप क्या करो कि एक वीक लो, कोई दिक्कत नहीं, कॉमन सेंस लगाइए ना, एक वीक भी अगर आप एक चैप्टर खत्म कर रहे, पॉइंट टू बी नोटेड, सात दिन में अगर एक चैप्टर खत्म करें, एक चैप्टर खत्म करना मतलब ऑब्जेक्टिव, शॉर्ट, लॉन्ग, प्रीवियस, मतलब पूरा चैप्टर, ठीक है। इसके लिए नोटबुक मिलता है DREAM CLASSES के ऊपर, मैं अभी हेल्पलाइन नंबर दूंगा, कैसे कैसे मिलेगा वो मैं बताऊंगा। तो फिजिक्स है तो एक चैप्टर के लिए आप एक वीक भी ले रहे हो तो आप खुद सोचो ना, सोलह चैप्टर तो है ही फिजिक्स में, सोलह सत्ते कितना, सोलह पचे अस्सी, सोलह छक छियानवे, सोलह सत्ते वन जी वन वन टू, यानी एक सौ बारह दिन। कॉमन सेंस लगाओ, अभी हमारे पास लगभग में पाँच से छह महीने हैं, छह महीना वन एट्टी, और हमें कितना चाहिए एक सौ बारह, खत्म टॉपिक। यानी एक सब्जेक्ट का एक चैप्टर एक वीक लगाओ, आज से भी शुरुआत करो, पूरा कर पाओगे। Point to be noted, basic से चैप्टर पढ़े, और मैं आपको एकदम सजेशन करूंगा कि वन वीक लिख लो कहीं पे, वन वीक वन चैप्टर। अगर मेरी बात मानते हो तो, नहीं मानते हो तो मुझे पता है कि आप, मैं कितना भी बोल लूं ना वो आप करने वाले नहीं हो। ये लिख लो जी, इस इस शेड्यूल पे बनाओ, आज से अपना शेड्यूल बनाओ कि हमें एक सप्ताह में, एक दिन नहीं बोल रहा हूं मैं, एक सप्ताह में एक चैप्टर पढ़ना है, सोलह चैप्टर, सोलह सोलह सब सप्ताह, और एक सप्ताह में सात दिन, सोलह गुने सात एक सौ बारह होता है। अभी एक सौ पचास एक सौ अस्सी दिन बच रहा है हमारे एग्जाम में। चलो क्लियर हो गया। दूसरी बात करें कि उस चैप्टर पर ज्यादा ध्यान दो जो बोर्ड के लिए इंपॉर्टेंट हो। हाँ भाई, अब इसके लिए तो आपको अलग अलग टीचर से मिलना पड़ेगा, जैसे जो फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, बायो, मैथ, हिंदी, इंग्लिश। तो मैं फिजिक्स का टीचर हूं, आपको पता है, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि भाई चलिए सर आप फिजिक्स के हैं तो कम से कम फिजिक्स का तो चैप्टर बता दीजिए कौन कौन सा पढ़ूं। सबसे पहले आप सबसे ज्यादा फोकस दो इस पे, मॉडर्न फिजिक्स। ये अगर आपने नहीं पढ़ा है ना तो अभी टाइम है, कोई दिक्कत नहीं है, इसको पढ़ो। दूसरा ऑप्टिक्स, यहां से जो है ना ये दो ऐसे चैप्टर हैं जो फिजिक्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और ये आपको 25 से 28 नंबर दिलाएगा जी बोर्ड की परीक्षा में। यहां 25 से 28 नंबर इन दोनों चैप्टर से आते हैं और इन दोनों को पढ़ने में पता है कितना दिन लगेगा? 10 से 15 दिन मैक्सिमम आपका जो है 15 से 20 दिन लग सकता है। कुछ नहीं है, आसान है। मॉडर्न फिजिक्स और ऑप्टिक्स DREAM CLASSES के Learning App पर इस टॉपिक को शुरू करेंगे बहुत जल्द हम, ठीक है। मॉडर्न फिजिक्स तो बहुत जल्द शुरू हो जाएगा, नहीं ऑप्टिक्स जल्द शुरू हो जाएगा, मॉडर्न फिजिक्स में थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो टॉपिक हमने बताया कि उस चैप्टर को उस चैप्टर पर ज्यादा ध्यान दो जो बोर्ड के लिए इंपॉर्टेंट हो। अब हर हर टीचर से मिलो भाई, हिंदी वाले से मिलो, इंग्लिश वाले से मिलो, केमिस्ट्री वाले से मिलो, मैथ वाले से मिलो, बायोलॉजी वाले से मिलो कि सर हमको वो पांच ऐसे चैप्टर के नाम बताइए जहां से बोर्ड की परीक्षा में ज्यादा पूछे जाते हैं। ये इसके अंदर पांच आ जाएगा जी, मॉडर्न फिजिक्स और ऑप्टिक्स के अंदर जो है ना ये पांच चैप्टर आ जाएगा, तीन तीन ये छह चैप्टर आ जाएगा इसके अंदर, छह सात चैप्टर। तो यू डोंट वरी, ये दो यूनिट मैंने आपको बताया, इन दोनों के अंदर छह सात चैप्टर आएगा। यहां से कितने मार्क्स आएंगे? यहां से आपको 28 मार्क्स की परीक्षा में 25 से 28 कोई फिक्स नहीं है, ऐसे एवरेज 25 प्लस रखिएगा कि 28, 25 से 28 मार्क्स के बोर्ड की परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो उस चैप्टर पर ज्यादा ध्यान दो जो बोर्ड के लिए इंपॉर्टेंट है। मैं आज टाइम टेबल की बात नहीं कर रहा हूं, मैं ऑलरेडी मैंने टाइम टेबल बता दी। मैं आज ये नहीं बताने वाला हूं कि कौन सा चैप्टर कितने बजे पढ़ना है। कहेगा सर एक एक दिन अलग अलग टाइम टेबल लेके आते हैं, इसमें तो आप मुझे कंफ्यूज कर दोगे। तो मैं बस टॉपिक पे बात करता हूँ, कॉन्सेप्ट पे बात करता हूँ, पॉइंट पे बात करता हूँ, ठीक है। हर एक टीचर की तरह ऐसे नहीं कि कभी कुछ बोल दिया कभी कुछ बोल दिया, मैं सिर्फ जड़ पे बार करता हूं, ठीक है। जैसे एक अर्जुन को बोला गया था ना कि बेटा तुम्हें क्या दिख रहा है, तो सबने बोला सर कुछ दिख रहा है, कुछ दिख रहा है। अर्जुन ने कहा सर मुझे चिड़िया की सिर्फ आंख दिख रही है और कुछ नहीं दिख रहा है। तब तब उसके उनके गुरु ने कहा कि मारो निशाना उस चिड़िया की आंख में, और उन्होंने मार दिया, ठीक है। तो यही इसका कहने का मतलब है कि लक्ष्य पे ध्यान दीजिए, इधर उधर क्या हो रहा है कोई मतलब नहीं। क्लियर है भाई? तो ये दो चैप्टर मैं सजेस्ट करूंगा आप सभी बच्चों को कि मॉडर्न फिजिक्स और ऑप्टिक्स बहुत जल्द पढ़ लीजिए, एक महीने दो महीने में, और बहुत बेहतरीन टॉपिक है ये फिजिक्स के लिए। बाकी आप अलग अलग टीचर से अलग अलग चैप्टर की बात करो कि भाई कौन बढ़िया पढ़ाएगा। एनसीईआरटी की किताब है भाई, इसको इग्नोर मत किया करो। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, एनसीईआरटी को हवा मानते हैं, हल्का मानते हैं कि क्या पढ़ना है, इससे तो क्वेश्चन पूछेगा नहीं, फालतू एनसीईआरटी। याद रखना कि हर एक बोर्ड परीक्षा में एक आकलन किया गया है कि 80% क्वेश्चन जो बोर्ड की परीक्षा में पूछेंगे उसका 80% क्वेश्चन जो है वो हमारे किस बुक से आता है भाई? एनसीईआरटी से आता है। किससे आएगा? एनसीईआरटी से। कितने परसेंट? 80% प्लस क्वेश्चन, एवरेज 80% क्वेश्चन जो है वो कौन से बुक से आता है? एनसीईआरटी बुक से आता है। पॉइंट एकदम क्लियर रखो, एनसीईआरटी की किताबें जरूर खरीदे, ये मैं सजेस्ट करूंगा आप सभी को, ठीक है। खरीदे, पढ़े, जैसे करे, ठीक है। ये यानी एनसीईआरटी की किताबें की, एनसीईआरटी एन सॉरी एनसीईआरटी की किताबें बहुत जरूरी है, आवश्यक है। और मैं सजेस्ट करता हूं कि आप अगर आपने कोई बुक नहीं खरीदा है, अगर आप बुक खरीदने के सोच रहे हो तो एनसीईआरटी की किताबें खरीदे। यहां से मैंने बताया ना, एक आकलन मैंने बताया कि एवरेज जो है वो 80% क्वेश्चन बोर्ड की परीक्षा में यहीं से पूछे जाते हैं एनसीईआरटी की किताब। यानी एनसीईआरटी की किताबें आपके लिए बहुत मायने रखती है जो बच्चा हिंदी माध्यम से अपनी बोर्ड की तैयारी कर रहा है। मैं सजेस्ट करूंगा एकदम कट टू कट एक लाइन में बोलूंगा कि एनसीईआरटी की किताबें रखो, अनिवार्य है, चाहे वो आपका फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, बायो, मैथ, हिंदी, इंग्लिश, सबके लिए एनसीईआरटी, हिंदी इंग्लिश का तो कोई जरूरत नहीं है, लेकिन बाकी पीसीएमबी के लिए आपका जरूरी है। क्रैश कोर्स करना बिल्कुल, देखो क्रैश कोर्स जो है ना भाई, मैं एक लाइन में फिर से इसके बारे में बताऊंगा कि ये जो आपका सीसी है, जिसको हम लोग क्रैश कोर्स बोलते हैं, ये आपका पता है ये क्या काम करेगा? ये आपके ब्रेड के ऊपर, ब्रेड आपने खाया ना, ब्रेड जैम वगैरह जो बच्चा खाता है, ब्रेड सकून ब्रेड आपने खाया ना, हाँ वही ब्रेड के ऊपर जो है ना ये बटर का काम करेगा, मक्खन का काम करेगा। मान लो कि अगर आप ऑफलाइन पढ़ रहे हो और ऑनलाइन पढ़ रहे हो, ठीक है, तो ये आपका ब्रेड का काम कर रहा है, जिससे हमारी भूख को मिटाया जा सकता है। मक्खन जो है ना वो हमारे ब्रेड को टेस्टी बनाता है, टेस्टी बनाने से भूख जो है और बढ़ती है, हुनर जो होता है अंदर में खाने का जो जज्बा होता है वो और बढ़ता है। और ये जितना भूख लगेगा आप उतना काम करोगे। यानी सीधे सीधे कहिए कि ये जो क्रैश कोर्स है ये आपके स्टडी के ऊपर जो है ना मसाला का काम करेगा। और ये क्रैश कोर्स कहाँ से शुरू हो रहा है, तो ये क्रैश कोर्स आप कहीं से भी पढ़ सकते हो। अगर आपकी ऑफलाइन क्लासेस कोई कहीं कोचिंग ट्यूशन जा रहे हो, सर अगर पढ़ा रहे हैं तो आप वहां पढ़ सकते हो। अगर सपोज that कि नहीं सर हमें कुछ समझ नहीं आ रहा है, अगर आप चाहो तो हमारे ऐप्स के थ्रू, Dream Classes का Learning App है, इस ऐप्स के थ्रू आप क्रैश कोर्स ज्वाइन कर सकते हो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने ऐप का लिंक डाल दिया है। ऐप का नाम क्या है जी? बिल्कुल जो हमारे चैनल का नाम है, Dream Classes. अभी ये इसी महीने के अंत में आपका क्रैश कोर्स शुरू हो रहा है। फीस बहुत कम है, हंसिएगा मुझे पता है, इतना लग रहा है एक सब्जेक्ट में। कहिएगा सर महीने का इतना? नहीं नहीं, छह महीने का उतना लग रहा है। छह महीने में तीन सौ निन्यानवे, एक सब्जेक्ट पूरा खत्म, फुल्ली लाइव। कहाँ पे? Dream Classes के Learning App पे। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, नहीं तो फिर डायरेक्टली जाइए प्ले स्टोर में सर्च करिए Dream Classes, ब्राउन कलर का लोगो होगा। किस कलर का? Brown colour. रिव्यू दीजिएगा जरूर वीडियो ऐप को देखने का। तो मैं एकदम बिल्कुल क्लियर बोलना चाहूंगा कि Dream Classes का ऐप जो है वो आपके लिए, सॉरी Dream Classes नहीं, माफी चाहते हैं कि ये जो क्रैश कोर्स है ये आपके लिए बहुत अनिवार्य है। Dream Classes तो खैर वो आपकी आपकी पसंद है कि भाई हमें कहाँ से पढ़ना है, ठीक है, कि हमें Dream Classes के Learning App से क्रैश कोर्स ज्वाइन करना है। ये जो हमारे कोचिंग ट्यूशन वाले जो सर हैं जो हमें ऑफलाइन पढ़ाएंगे, सिक्स फीस भी मिला लेना, ठीक है, और क्वालिटी भी मिला लेना, अगर वो बढ़िया है तो आप वहाँ ज्वाइन कर लो। ये हेल्पलाइन नंबर हो गया six two double zero seven three three eight five, WhatsApp call दोनों अवेलेबल है यहाँ पे, ठीक है। तो क्रैश कोर्स की बात हो गई, कम पढ़ो चलेगा। पांचवा बात हमने कहा कि कम पढ़िए ना कोई दिक्कत नहीं है, पर रेगुलर पढ़ना अनिवार्य है। बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं ना, एक दिन में आठ आठ दस दस घंटा पढ़ लिया, समझिए इस चीज को। बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं एक दिन में आठ आठ दस दस घंटे पढ़ लेते हैं और अगले दो चार दिन तक एकदम सो जाते हैं कि दूत पढ़ेंगे ना पढ़ेंगे ना पढ़ेंगे ना, वो कभी पढ़ेगा ही नहीं। क्योंकि पता है ऐसी चीजें, जैसे अगर मान लो भूख लगा है, ठीक है, आपको जोड़ों की भूख लगी है, तो जोड़ों की भूख लगी है तो क्या मतलब एक आध डेढ़ सौ रोटी खा जाइएगा? अरे लिमिट ही ना, जहां तीन खा रहे हैं वहां चार से पांच करोगे। तो जोड़ों की भूख लगने का मतलब क्या है कि अपने भूख को, अपनी जो आपकी जो इच्छा है उससे थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं। अब ऐसा तो नहीं कि भूख लग गया तो तीस चालीस रोटी खा लेंगे, नहीं, चावल भी खा लेंगे और भी बहुत सारे चीजें, बहुत सारी चीजें खा लेंगे, तो ये पॉसिबल नहीं है। यानी कम पढ़िए। अब ऐसा नहीं कि अच्छा ये पॉसिबल है कि आज बहुत जोर से भूख लगा हुआ था तो बहुत सारी रोटियां खा ली, बहुत सारे पुलाव पनीर जो भी है सब कुछ खा लिया और अगले तीन चार दिन तक भूखे रहिएगा आप? नहीं रहिएगा। क्यों? क्योंकि उसको खाना डोज चाहिए उसको हर बारह घंटा आठ घंटे छः घंटे पे। यानी मैं कहूँगा कि कम पढ़िए, कोई बात नहीं, हम चलेगा। जहां आपको दस घंटा टारगेट दिया गया ना, चार घंटा ही पढ़ो, तीन घंटा ही पढ़ो, लेकिन याद रखना रेगुलर पढ़ने से आपका जो माइंड सेट है ना वो बरकरार रहता है, आपका जो एक्टिविटी है शिक्षा को लेकर वो बरकरार रहता है। और उस एक्टिविटी को जिसको हम बोल सकते हैं मानसिकता, अगर आप अपनी मानसिकता को कंट्रोल करके नहीं रखिएगा तो जीवन में कभी भी सक्सेस नहीं प्राप्त करेंगे आप। तो मैंने कहा कम पढ़िए, कोई बात नहीं, चलता है। जहां दस घंटा वहां चार घंटा ही, तीन घंटा ही से, परंतु रेगुलर पढ़ना जो है ये आपके लिए बहुत अनिवार्य है। क्लियर है? कम पढ़े चलेगा, परंतु परंतु रेगुलर पढ़े, मतलब दो ही तीन घंटा पढ़ना पर रोज पढ़ना, पढ़ाई बहुत जरूरी है। ठीक है, चलो अपने आसपास का वातावरण सही रखे, ये गलत लिखा गया यहाँ पे। अपने आसपास का वातावरण क्या रखे? सही रखे। अच्छा ये वातावरण क्या, वा, वायुमंडल की बात नहीं कर रहा हूं मैं, आसपास का वातावरण एक तरह का जो हो गया, आपके जो आसपास का जो वातावरण हो गया ना, वो एक तरह का जो है, मान लीजिए आपके आसपास के जो लोग हैं, ठीक है, उनकी जो सोच है उसके ऊपर कंट्रोल रखना है। मतलब ऐसे लोगों को, ऐसे लोगों को आसपास बिल्कुल भी नहीं रखना है जिनकी सोच, जिनकी नीयत पढ़ाई को लेकर बिल्कुल भी एक्टिव नहीं है। यानी आसपास के लोगों को जो है, आसपास का जो वातावरण, आसपास का वातावरण मतलब मैं सीधे सीधे कहूं कि आपके जो अगल बगल के दोस्त हैं, आपका जो संगत है, देखो मैंने यहां लिख दिया है, आपका जो संगत है वो बढ़िया रखो। संगत का मतलब ऐसे दो, दोस्तों से दोस्ती करो, ऐसे लोगों से दोस्ती करो जो शिक्षा को बढ़ावा देते हैं, पढ़ने में बढ़िया है। और हाँ, कभी भी वैसे इंसान से दोस्ती नहीं करो जो आपको गलत राह पे लेके जाए और जिसकी सोच आपसे भी कम है। मान लो कि आप दिन में छह घंटे पढ़ते हो, चौबीस घंटे में वो दो घंटा एक घंटा नहीं भी पढ़ता है, वैसे लोगों से दोस्ती नहीं करो। हाँ, वैसे लोगों से करो जो कमजोर है और उसकी इच्छा जो है वो बहुत ज्यादा है पढ़ने का, पर वो आर्थिक तंगी बहुत सारी चीजों से नहीं पढ़ पाता, वैसे लोगों को अपने साथ रखो, चाहे वो कमजोर क्यों ना हो आपसे पढ़ने। और जो आपसे तेज हो, जो आपसे अच्छा पढ़ने में, उसको तो रखना ही रखना है। जो कमजोर भी है, मैं ये नहीं बोला कि जो कमजोर है उसको भगा दो अपने बगल से, नहीं, पहले उसकी मानसिकता को देखो, उसकी सोच को देखो कि भाई उसका फोकस कमजोर होना, गरीब पैदा होना गलत चीज नहीं है, लेकिन गरीब पैदा होकर गरीब रह जाना ये बहुत गलत चीज है। तो कमजोर बच्चा होता है, ठीक है, उसको उसकी उसकी इच्छा अनुसार पढ़ाई नहीं मिल पाई होगी, वो कमजोर होगा। उसकी सोच देखी कि वो सोच क्या रहा है, उसकी मानसिकता क्या कहती है, वो पढ़ने पे फोकस कर रहा है या नहीं कर रहा है। अगर कर रहा है तो बगल में रखो, वरना एकदम साइड करो, ठीक है। आओ सनम जाओ सनम, यही रखना। अगर जैसे बहुत सारे लोग ने, एक ने मुझे कमेंट करा था पिछली वीडियो में, पिछले साल मैंने जब बनाया था कि सर कमजोर वाला जो रहेगा उसको क्या भगा देना है। नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। कमजोर वाले की सोच को देखो, उसके थिंकिंग को देखो कि वो क्या कर रहा है। वो अगर वो धीरे धीरे और उसका ग्राफ नीचे जा रहा है तो भगा दो उसको। अगर वो जीरो से थोड़ा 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 बढ़ रहा है और आपकी मदद चाहता है तो उसकी मदद करो आप। और बाकी जो आपसे तेज है उससे दोस्ती करने की कोशिश करो। अपना संगत जो है वो बगल वाला जो है एकदम स्टाइलिश रखो, एकदम मार्बुलस जिसको बोलते हैं, ठीक है। चलिए सातवां, प्रत्येक चैप्टर का ऑनलाइन टेस्ट देकर अपने हुनर को पहचानें। ये तो आप DREAM CLASSES के यूट्यूब चैनल पे कर सकते हैं, हर दिन कुछ ना कुछ टेस्ट होते रहता है। यहाँ पे आइए, ऑब्जेक्टिव का टेस्ट दीजिए, क्योंकि टेस्ट बाई ऑब्जेक्टिव का होगा, शॉर्ट एंड लॉन्ग का क्या टेस्ट होगा। तो पर ये बहुत जरूरी है, जब भी हम लाइव आते हैं, हमारी टीम लाइव आती है, तो ये आपके लिए बहुत जरूरी है भाई, बहुत जरूरी है, ठीक है, कि अपना हर चैप्टर का टेस्ट दीजिए और प्रत्येक चैप्टर का ऑनलाइन टेस्ट देकर अपने हुनर को पहचाने कि आपके अंदर क्या काबिलियत है, क्या काबिल। टेस्ट देने से अगर आप पीछे हट रहे, समझ जाओ आपकी जो काबिलियत है वो धीरे धीरे डिक्रीज हो रही है और आपका मन जो है वो पढ़ाई को लेकर नहीं है, फोन को लेकर है कि भाई फेसबुक पर कौन सा पोस्ट नया डाले और व्हाट्सएप पे किसका नंबर ऐड करके बात करे। तो ये सब चीज़ें नहीं होनी चाहिए। यानी प्रत्येक चैप्टर का जो है वो ऑनलाइन टेस्ट देना बहुत ज़रूरी है। टेस्ट देने से आपको आपकी अपनी जो है वैल्यू समझ में आएगी कि हम, हम कहाँ हैं। सेट प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है, चाहे वो COMPETATIVE का एग्जाम हो चाहे बोर्ड का एग्जाम हो, सेट प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है, आवश्यक है जी आपकी बोर्ड की परीक्षाओं को लेकर। चलो भाई आठवां सवाल, अपना नोटबुक जरूर तैयार करें। देखो मैं इसके लिए दो सजेशन करूंगा। एक तो सजेशन ये है कि अगर आप खुद से नोटबुक तैयार कर सकते हैं, ठीक है। नोटबुक का मतलब क्या, नोट्स जो सर बताते हैं, घर क्लास में पढ़ाते हैं, उसको अगर आप एक पीडीएफ के रूप में कन्वर्ट कर सकते हैं, आ, नहीं तो फिर एक अच्छी सी कॉपी बना के तैयार कर सकते हैं, जैसे मैंने इस तरह से किया है बच्चों के लिए। जैसे देखो ये फिजिक्स की कॉपी है भाई, ये हमने बिल्कुल अच्छे ढंग से इसको तैयार किया, दिख रहा होगा ये स्क्रीन पे ऊपर, नहीं ये नहीं, सॉरी सॉरी, ये फिजिक्स की नहीं थी, जस्ट अ सेकेंड, हाँ कॉपी भी होगा, ये सिंगल को चैप्टर है। देखो ये इस तरह से नोट्स, मतलब खुद से ऐसे छोटे छोटे नोटबुक के रूप में इसको जो है वो तैयार करो आप, ठीक है। ये बहुत बेहतरीन होने वाला है, ये बहुत बढ़िया होने वाला है। तो खुद का नोटबुक तैयार करिए, और अगर ये आपको, आप नोटबुक तैयार करने में सक्षम नहीं है तो इस नोटबुक को आप अपने, आप अपने पास भी मंगवा सकते हो DREAM CLASSES के ऐप के थ्रू, या डायरेक्टली हमारे टीम से संपर्क करके कि सर हमें नोटबुक चाहिए आपका, ठीक है। बहुत कम प्राइस दिया जाता है, सिर्फ जीरोक्स का जो है वो खर्चा लिया जाएगा जी आपसे। तो एक बार इस नंबर पे व्हाट्सअप कॉल कर लीजिएगा, ठीक है, ये मिल जाएगा आपको। और पूरा chapter wise, objective, short, long, VVI, previous years, model set, सब कुछ अवेलेबल है हमारे पास। ये तो इतना एक चैप्टर का है जी, सोचो ऐसे सोलह सोलह बीस बीस चैप्टर आपके नोट्स मिलेंगे, ठीक है। तो नोटबुक बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत अनिवार्य है। नौवा टॉपिक हमने क्या कहा है, नौवा का है रिवीजन आवश्यक है। हाँ, ये एक चीज याद रखना, रिवीजन आप लोग नहीं करते हो। रिवीजन जैसे आपने कोई चैप्टर पढ़ा, एक बार पढ़ा, पाँच पाँच छः महीने छोड़ दिया, नहीं, ये चीज़ नहीं होना चाहिए। आप क्या करो ना, जैसे अभी मैंने बोला कि एक सप्ताह में एक चैप्टर खत्म करो, तो आप क्या करो कि अगले अगले शेड्यूल में जब आपके ये सारे टॉपिक्स खत्म हो जाए तो दो दो दिन का रिवीजन क्लास करो कि दो दिन में हमें एक चैप्टर फिर से रिवाइज करना है, क्योंकि वो तो पढ़ा हुआ है ना, सिर्फ रिवीजन करना है। तो वो रिवीजन बहुत जरूरी है। रिवीजन अगर आप नहीं करते हैं तो आपके जो बोर्ड में बोर्ड मार्क्स हैं वो कम जाएगा, आपका बोर्ड में जो नंबर है वो धीरे धीरे लो आएगा जी। इसका इफेक्ट आपको बोर्ड की परीक्षा में देखने को मिलेगा। यानी रिवीजन जो है भाई ये बहुत आवश्यक है। रिवीजन क्या है, बहुत अनिवार्य है, बहुत आवश्यक है, ठीक है। चलो मेन पॉइंट पे आते हैं जो हम हमने आपको बोला है। Dream Classes के नोटबुक से पढ़कर 80 प्रतिशत, जी ये हमने पिछले छह वर्षों से सर्वे किया है। मैंने काफी सारे, लगभग में दो तीन हजार से ज्यादा बच्चों से हम हर साल पूछते हैं कि हमारा नोटबुक कैसा रहा। हर साल प्लस ही होता है, कभी दस हजार बच्चों से, कभी पांच हजार, कभी चार हजार बच्चों से पूछा जाता है, क्योंकि ज्यादा बच्चे रिप्लाई नहीं कर पाते हैं। तो 80 परसेंट बच्चों ने कहा है कि सर हम DREAM Classes से पढ़कर कितने परसेंट मार्क्स ला सकते हैं, 80 परसेंट। यानी अगर आप DREAM Classes का नोटबुक लेना चाहते हैं, ये वादा है जी हमारा, राहुल सर का वादा है, ठीक है। ये मैं ऐसे नहीं बोल रहा हूँ, मैंने आकलन किया है। मैं हर साल बच्चों से पूछता हूँ कि भाई नोटबुक से कितना लड़ा, कोई बोला सर नब्बे, कोई बोला पंचानवे, कोई सर पचासी, कोई अस्सी, कोई सत्तर, कोई साठ भी बोलता है, कोई बच्चा नहीं पढ़ता है वो बीस भी बोलेगा। जब पढ़ी लिया नोट्स रख दिया उधर साइड में, कहाँ से लड़ेगा उसको। तो ये एवरेज, वन एंड एवरेज हमने माना है कि अगर हम जो नोटबुक आपको देते हैं, जो आपको ये दिख रहा है, ये सभी सब्जेक्ट का अवेलेबल है हमारे, physics, chemistry, bio, math, Hindi, English, tenth, eleven, twelfth, CBSE सभी के अवेलेबल है हमारे पास, हिस्ट्री का भी अवेलेबल है, मतलब सोशल साइंस वालों का। तो इसमें हमने एक आकलन किया है कि इसको पढ़कर, मतलब आप कोचिंग ट्यूशन नहीं भी करते हैं तो इसको पढ़कर आप एवरेज 80 परसेंट मार्क्स ला सकते हैं। ये वादा किया हुआ है, तो सिंपल सी बात है कि हम इस चीज को गलत नहीं ठहराएंगे। मेन पॉइंट करें, अपने लक्ष्य को हमेशा कायम रखें। क्या आप पढ़ रहे हैं, ठीक है, सफलता आपके कदम चूमेगी। क्या पढ़ रहे हैं, क्या पढ़ना है, एक लक्ष्य होना चाहिए। अगर आपके अंदर आपका एक लक्ष्य नहीं है तो आप समझो एक आप जो है एक मृत मनुष्य के समान हो। याद रखना कि अगर, point to be noted my dear students, अगर आपके अंदर आपका कोई लक्ष्य नहीं है तो आप एक मृत शरीर के समान हो, आप जीवित प्राणियों में आपकी गिनती नहीं होगी। लक्ष्य का मतलब ये नहीं मैं कह रहा हूं कि नौकरी पाना, बोर्ड में नब्बे परसेंट लाना, ठीक है, कुछ भी एक लक्ष्य होना चाहिए जिससे आपकी आप, आपको आपकी जो है जीविका का एक स्रोत बन सके, आपके जीने का एक जीने का एक लक्ष्य बन सके। तो लक्ष्य जो है, अपने लक्ष्य को कायम रखें। अगर आप बोर्ड की परीक्षा दे रहे हो तो वहां पे एक लक्ष्य बना लो कि हमें 85% लाना है, लाना है, लाना है, चाहे कुछ भी क्यों ना हो जाए। वो होता है लक्ष्य, टारगेट। इसको कायम रखना है और इसको कायम रखने के लिए बहुत मेहनत की जरूरत है, ठीक है। तो ये वीडियो जिसमें हमने 11 टॉपिक्स को कवर किया है, आई होप कि मस्त लगा होगा आपको, झकास लगा होगा, ठीक है। बहुत सारा लाइक, शेयर, कमेंट और आई होप कि आपने Dream Classes को सब्सक्राइब कर रखा होगा। और अगर नहीं किया है तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो अगर आप मेरे लिए कुछ करना चाहते हैं, मैंने आपके लिए 11 चीज़ें की है, अगर आप मेरे लिए कुछ करना चाहते हैं तो नीचे सब्सक्राइब वाले बटन पर दबा के एक बेल वाला बटन दबाइए। और दूसरा कि हमारे Dream Classes के साथ जुड़िए, हमारे Learning App को इंस्टॉल करिए, हमें टेलीग्राम पे फॉलो करिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सब कुछ डाला हुआ है, टेलीग्राम का लिंक आइए, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, ऐप भी इंस्टॉल करिएगा फ्री है, टेलीग्राम भी फ्री है, यूट्यूब पे भी पढ़िएगा बिल्कुल फ्री है। हाँ, क्रैश कोर्स और नोटबुक का थोड़ा थोड़ा फीस लग रहा है नॉर्मली 150 बस नॉर्मली फॉर्मेलिटी के लिए। तो हमारे साथ जुड़िए, मैंने आपको नंबर दिया है। आई होप कि ये वीडियो आपके लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है और हम चाहते हैं कि इसका फीडबैक आप लाइक का बटन दबा के और नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके इसका फीडबैक दीजिए। और हमें पता है कि जो हमने आज के आपके लिए ये किया है, इसके लिए आप Dream Classes और उनकी पूरी टीम को 5 स्टार रेटिंग देने वाले हो, क्योंकि ये 5 स्टार रेटिंग तभी होगा जब डिसलाइक कम आएगा, लाइक ज़्यादा। अगर 99% लाइक आ जाए और 1% डिसलाइक है तो समझिएगा वो 1% बच्चा जो है वो आपसे जल रहा है आपकी सफलता को देखकर, ठीक है। तो लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, बिना कुछ किए जय जयकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। Okay my dear students, best of luck for board परीक्षा एंड ऑल एग्जाम्स। सभी परीक्षाओं के लिए आप सभी को best of luck, take care.